Hello everyone, welcome to Tejas career academy. Guys आज है ट्वेंटी एट्थ ऑफ दिसंबर और आज हम देखेंगे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस को। ओके, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस सेशन का। सबसे पहले हम देखेंगे यहाँ पे क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग में पहला क्वेश्चन यहाँ पे रखा गया है आयुष्मान भारत के संदर्भ में। ध्यान रखिएगा, पहला क्वेश्चन जो है आपका आयुष्मान भारत के संदर्भ में है। बोला गया है कि आयुष्मान भारत योजना में राज्य को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है। ध्यान रखिएगा, आयुष्मान भारत योजना के इंप्लीमेंटेशन, ध्यान रखेंगे आप क्रियान्वयन के बारे में बात कर रहे हैं। क्रियान्वयन में राज्य को यानी कि छत्तीसगढ़ राज्य को हाल ही में नाइन्थ पोजीशन यानी नौवां स्थान प्राप्त हुआ है। ठीक है, याद रखिएगा क्रियान्वयन को लेकर के राज्य को नाइन्थ नाइन्थ पोजीशन मिला है। अब बात आती है कि क्रियान्वयन में बाकी टॉप थ्री स्टेट्स में कौन से हैं, तो सबसे पहले ध्यान रखेंगे टोटल अभी तक छत्तीसगढ़ राज्य में कितने लोगों का आयुष्मान कार्ड बन चुका है। ठीक है, तो टोटल छत्तीसगढ़ में 1.32 करोड़ थ्री टू एक करोड़ बत्तीस लाख लोगों का आयुष्मान कार्ड बनाया जा चुका है। ध्यान रखिएगा, आयुष्मान कार्ड बनाया जा चुका है किसमें, छत्तीसगढ़ में। और छत्तीसगढ़ जो है यह है हमारा नाइन्थ पोजीशन पे। तो फर्स्ट पे कौन होगा, तो ध्यान रखिएगा तीन करोड़ थ्री पॉइंट, याद रखेंगे आप तीन करोड़ साठ लाख, तीन करोड़ साठ लाख, तीन करोड़ साठ लाख लोगों का आयुष्मान कार्ड बनाने के बाद सबसे टॉप में है आंध्र प्रदेश। ठीक है, सबसे टॉप में कौन सा है, आंध्र प्रदेश। ठीक है, क्लियर रहेगा, आंध्र प्रदेश सबसे टॉप में है। सेकंड नंबर पे अगर हम आपसे बात करें तो वेस्ट बंगाल का नाम आता है, यानी कि पश्चिम बंगाल का, जिसने तीन लाख तीन लाख तीस हजार, ध्यान रखेंगे आप टोटल तीन लाख तीस हजार के आसपास, थ्री पॉइंट थ्री जीरो करोड़ के आसपास वेस्ट बंगाल ने आयुष्मान कार्ड बनाया है। तीसरे नंबर पे है आपका उत्तर प्रदेश। ठीक है, तो टॉप थ्री स्टेट्स में आंध्र प्रदेश, वेस्ट बंगाल और उत्तर प्रदेश है। क्लियर रहेगा। अब अगर हम अभी इन सभी इन सभी चीजों में अगर देखें, यानी छत्तीसगढ़ राज्य के संदर्भ में बात करें तो नंबर वन पे कौन सा है, तो ध्यान रखिएगा रायपुर, रायपुर 10.8 लाख। ठीक है, 10.8 लाख। सेकंड नंबर पे है आपका जांजगीर चांपा 9.8 लाख। ठीक है, ठीक है, 9.6 लाख, सॉरी 9.6 लाख। थर्ड नंबर पे है आपका राजनांदगांव, राजनांदगांव जिसने 9.3 लाख। और फोर्थ नंबर पे है आपका दुर्ग, फोर्थ नंबर पे है आपका दुर्ग जिसने 8.65 लाख आयुष्मान कार्ड बनाया है। सबसे फिफ्थ पोजीशन की बात करें तो फिफ्थ पोजीशन में आता है नाम भिलाई बिलासपुर का, जिसमें से पांच लाख के आसपास आयुष्मान कार्ड का आयुष्मान कार्ड बनाया गया है। पांच लाख लोगों का आयुष्मान कार्ड बिलासपुर जिले में बनाया जा चुका है। तो ये आपके राज्य की स्टेटस रही। और यहाँ पे छत्तीसगढ़ का स्टेटस पूरे देश में नाइन्थ नंबर पे है। क्लियर रहेगा, तो करेक्ट ऑप्शन बन जाएगा यहाँ पर आपका ए। ठीक है, ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं हम दूसरे क्वेश्चन पे।
वन अधिकार अधिनियम के क्रियान्वयन के संबंध में कौन सा कथन सही है? ध्यान से देखिएगा, वन अधिकार अधिनियम के क्रियान्वयन में, तो आपसे यहाँ पे पूछा जा रहा है वन अधिकार अधिनियम, तो आप ही को पता होगा कि वन अधिकार अधिनियम के में छत्तीसगढ़ राज्य जो है, छत्तीसगढ़ राज्य जो है पहला ऐसा राज्य है जिसने वन अधिकार कानून को लागू किया और साथ ही साथ वन अधिकार पत्र व्यक्तिगत रूप से, वन अधिकार पत्र व्यक्तिगत रूप में, यानी कि व्यक्तिगत वन अधिकार पत्र, दूसरा सामुदायिक वन अधिकार पत्र, सामुदायिक वन अधिकार पत्र, वन अधिकार पत्र वितरित किया है। ध्यान रखिएगा, सामुदायिक और व्यक्तिगत वन अधिकार पत्र वितरित करने वाले राज्यों में और साथ ही साथ वन अधिकार अधिनियम के क्रियान्वयन में छत्तीसगढ़ प्रथम स्थान पर है। तो अब हम यहाँ पर देखेंगे लास्ट फोर इयर्स की बात करें, लास्ट फोर इयर्स के क्या कंडीशंस रही है वन अधिकार के मामले में, तो लास्ट फोर ईयर में जब आप देखेंगे तो छत्तीसगढ़ में, छत्तीसगढ़ में चौवन हजार पांच सौ अठारह, चौवन हजार पांच सौ अठारह व्यक्तिगत वन अधिकार पत्र बांटे गए हैं, व्यक्तिगत वन अधिकार पत्र बांटे गए हैं, ठीक है। और जब सामुदायिक के बारे में बात आती है तो ध्यान रखिएगा सामुदायिक जो है वो है आपका तेईस हजार नौ सौ चौरासी, ठीक है, तेईस हजार नौ सौ बेरासी सामुदायिक, सामुदायिक वन अधिकार पत्र छत्तीसगढ़ राज्य में वितरित किए गए हैं। अब हम क्वेश्चन को देखेंगे। क्वेश्चन में है छत्तीसगढ़ वन अधिकार अधिनियम के क्रियान्वयन में अग्रणी राज्य है, बिल्कुल सही बात है। दूसरा है विगत चार वर्षों में कुल चौवन हजार व्यक्तिगत वन अधिकार पत्र वितरित किए गए, तो यहाँ पे एग्जैक्ट डेटा है चौवन हजार पांच सौ अठारह और यहाँ है चौवन हजार, तो आप ध्यान रखिएगा चौवन हजार से भी अधिक अगर कहीं पे लिखा रहे या एग्जैक्ट डेटा रहे तो आप इसको कंसिडर करके चलेंगे करेक्ट ऑप्शन में, ठीक है। दूसरा है राज्य में तीन हजार से अधिक सामुदायिक वन संसाधन अधिकार मान किए गए हैं, यानी ये जो तीन हजार से अधिक मान्य किए गए हैं यानी कि जिलों में, ध्यान रखेंगे सभी जिलों में, सभी जिलों को मिला करके तीन हजार से अधिक सामुदायिक वन संसाधन अधिकार पत्र मान्य किए गए हैं। तो यहाँ पे तीनों के तीनों स्टेटमेंट जो है आपके सही है, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन हो जाएगा आपका डी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हाल ही में किस छत्तीसगढ़ी फिल्म को जयपुर इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल 2023 के लिए चयनित किया गया है? तो हाल ही में छत्तीसगढ़ी फिल्म के बारे में बात कर रहे हैं तो ध्यान रखेंगे छत्तीसगढ़ी फिल्म एक किरण, ध्यान रखिएगा छत्तीसगढ़ी फिल्म है किरण, जो कि ट्रांसजेंडर पे, ट्रांसजेंडर पे शोध के बाद बनाया गया है, ट्रांसजेंडर पे शोध के बाद बनाया गया है, ट्रांसजेंडर के ऊपर शोध किया गया और शोध करने के बाद उनकी सामाजिक स्थिति क्या है, आर्थिक स्थिति क्या है, इन सभी चीजों को ध्यान में रखते हुए किरण मूवी बनाई गई, किरण फिल्म बनाया गया। किसने बनाया? अभिषेक पांडे। ध्यान रखेंगे किसने बनाया, अभिषेक पांडे ने। क्लियर रहेगा, ठीक है। अखिलेश पांडे ने इस फिल्म को बनाया है, जो कि छत्तीसगढ़ी फिल्म के अभिनेता भी हैं। और और ध्यान रखिएगा कि ये अखिलेश पांडे जी के द्वारा बनाया गया जो किरण है, किरण मूवी जो है, ये आपको जयपुर के इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में, जहां पर जयपुर में आयोजन होगा और जहां पे 1100 से भी अधिक फिल्म आए थे स्क्रीनिंग के लिए, बट स्क्रीनिंग में, ऑफिशियल स्क्रीनिंग में सिर्फ 269 फिल्म को ही शॉर्टलिस्ट किया गया और इन 269 फिल्म के शॉर्टलिस्ट में अपने राज्य का यानी छत्तीसगढ़ राज्य का किरण मूवी इसमें शामिल है। ध्यान रखेंगे आप, किरण मूवी शामिल है। क्लियर है। अब बात आती है यहाँ पे ट्रांसजेंडर के कंडीशन में, तो ध्यान रखिएगा कि हाल ही में कमला भसीन पुरस्कार से विद्या राजपूत, जो कि बस्तर की रहने वाली है, ट्रांसजेंडर है, उनको सम्मानित किया गया था। ठीक है, कमला भसीन कौन है? तो ट्रांसजेंडरों के हक के लिए, जेंडर गैप के लिए, जेंडर इक्वालिटी को देखते हुए हक के लिए एशिया में आंदोलन करने वाली महिलाओं में से एक है, जो कि ट्रांसजेंडरों की आर्थिक और सामाजिक स्थिति को बदलने के लिए सुधार करने हेतु कमला भसीन ने योगदान दिया था। और कमला भसीन के नाम से पुरस्कार इस साल विद्या राजपूत, जो कि बस्तर की रहने वाली है, उनको दिया गया है। तो करेक्ट ऑप्शन यहां पर बन जाएगा आपका बी। एडिशनल इंफॉर्मेशन आप थोड़ा-थोड़ा कलेक्ट करते रहिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा किस तिथि को वीर बाल दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की गई है? वीर बाल दिवस ध्यान रखेंगे आप, किस तिथि को यानी तारीख के बारे में बात किया गया है। तो आप लोगों ने सिखों के दसवें गुरु, ध्यान रखिएगा, सिखों के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह के बारे में पढ़ा होगा, दसवें गुरु गोविंद सिंह के बारे में, गोविंद सिंह जी के बारे में पढ़ा होगा। ठीक है, गोविंद सिंह जी के बारे में पढ़ा होगा। तो आप यहां पर जब देखेंगे तो ये देखने को मिलता है कि 23 दिसंबर से लेकर के 23 दिसंबर से लेकर के 23 दिसंबर, आज से 300 साल, 350 साल पहले 23 दिसंबर से लेकर के 27 दिसंबर के बीच में इनके चार पुत्र जो थे, चारों पुत्रों की शहादत हो गई थी, मतलब बलिदान दिया था, चारों पुत्रों की शहादत हुई थी। ठीक है, चारों पुत्रों की शहादत हुई थी। और इन्हीं शहादत को, इन्हीं शहादत को ध्यान रखिएगा, एक की उम्र थी 17 साल, दूसरे की उम्र थी 13 साल, तीसरे की उम्र थी 11 साल और चौथे की उम्र थी 7 साल। ठीक है, तो इन सभी की जो शहादत हुई है, शहादत 23 दिसंबर से 27 दिसंबर के बीच में हो जाती है। ठीक है, अब यहां पर अगर आप देखेंगे तो चार पुत्रों की शहादत के ही याद में, ध्यान रखिएगा, गुरु गोबिंद सिंह के पुत्रों की शहादत की याद में वीर बाल दिवस मनाने की घोषणा की गई है और तिथि निर्धारित की गई है 26 दिसंबर। ध्यान रखेंगे आप, 26 दिसंबर। खालसा पंथ के संस्थापक, ध्यान रखिएगा, सिखों के दसवें गुरु गुरु गोबिंद सिंह जी जो हैं खालसा पंथ के संस्थापक के रूप में देखे गए हैं। ठीक है, साथ ही साथ वीर बंदा बहादुर सिंह का अगर आप लोगों ने सिखिज्म के बारे में पढ़ा होगा तो वीर बंदा बहादुर सिंह के बारे में भी पढ़े होंगे। क्लियर, सरहिंद की लड़ाई हो गई, सरहिंद की लड़ाई हो गई, चमकौर का लड़ाई हो गया, चमकौर का किले की लड़ाई हो गई, ये सारी चीजें अगर आप लोगों ने वहां पढ़ा होगा तो आपको क्लियर होंगे, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, वीर बाल दिवस 26 दिसंबर को मनाया जाएगा और ये प्रधानमंत्री के द्वारा, केंद्र सरकार के द्वारा घोषणा की गई है। करेक्ट ऑप्शन बन जाएगा यहां पर आपका सी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री श्रमिक सियान सहायता योजना के संदर्भ में सत्य कथन का चयन करें। तो मुख्यमंत्री श्रमिक सियान योजना शुरुआत कब हुई? शुरुआत हुई 1 मई को। ध्यान रखिएगा, मुख्यमंत्री श्रमिक सियान, मुख्यमंत्री श्रमिक सियान जतन योजना, ध्यान रखेंगे, मुख्यमंत्री श्रमिक सियान सहायता योजना जो है कब शुरुआत हुई? ये शुरुआत हुई 1 मई 2022 को। किसके द्वारा किया गया? मुख्यमंत्री के द्वारा। मुख्यमंत्री के द्वारा। कंडीशन क्या रखी गई है, हितग्राहिता क्या है, यानी कौन है इसके पात्र? तो ध्यान रखिएगा, पात्रा, पात्रता के बारे में अगर बात करें तो मिनिमम 59 इयर्स एज होनी चाहिए और मैक्सिमम 60 इयर्स एज होना चाहिए। इसके अलावा, इसके अलावा अगर हम बात करें तो इस योजना में एक मुश्त दस हजार रुपए की राशि सहायता राशि दी जाती है। साथ ही साथ कंडीशन रखी गई है कि सन्निर्माण में अगर हम बात करें कर्म का, कर्मकार मंडल में आपका पिछले तीन वर्षों में, ध्यान रखिएगा तीन वर्षों से एटलीस्ट आपका पंजीयन होना चाहिए। तीन वर्षों से लगातार अगर आप पंजीकृत हैं और साथ ही साथ आपको यहां पर इस योजना का लाभ दिया जाएगा। क्लियर रहेगा। शुरुआत कब हुई? एक मई 2022 को मुख्यमंत्री के द्वारा शुरुआत किया गया। कंडीशन रखी गई है तीन वर्षों तक कर्मकार मंडल में एटलीस्ट आपको रजिस्टर होना चाहिए और साथ ही साथ मिनिमम एज 59, मैक्सिमम एज 60। इसके अलावा दस हजार रुपए की एक मुफ्त राशि दी जाएगी। क्लियर है? चलिए क्वेश्चन पे आते हैं। अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस को मुख्यमंत्री ने इस योजना की शुरुआत की, बिल्कुल सही बात है। इस योजना में ऐसे श्रमिकों को शामिल किया गया है जिनकी न्यूनतम उम्र 59 इयर्स और मैक्सिमम जो है वो 60 इयर्स है, करेक्ट है। और तीसरा भी आपका सही है क्योंकि यहां बोला गया है एक मुफ्त दस हजार रुपए की सहायता राशि दी जाएगी। तो जब आप यहां देखेंगे तो आपके सभी के सभी जो ऑप्शन हैं वो करेक्ट हैं। That is option A will be correct, ठीक है, option A will be correct. Clear रहेगा? क्लियर रहेगा। यहां पर अगर आप लोग अभी देख पा रहे होंगे जो भी क्वेश्चंस मैं लेके आता हूं आपकी योजनाओं से रिलेटेड क्वेश्चंस ज्यादा है, क्योंकि आने वाले एग्जाम्स जो भी हैं CGPSC का है या अपकमिंग जो भी एग्जाम आएगा यहाँ पे योजनाओं के बारे में आपसे क्वेश्चंस रहेगा ही। एक से दो क्वेश्चन जो है आपकी योजनाओं के रहेंगे, एक से दो क्वेश्चन आपके राज्य अलंकरण से रहेंगे। राज्य अलंकरण ऑलरेडी मैंने आपको करवा दिया है और वीडियो जो है चैनल पे अवेलेबल है। अगर आप लोग वहां पे राज्य अलंकरण के बारे में देखना चाहते हैं तो उस वीडियो को देख लीजिएगा, प्लेलिस्ट में मौजूद है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन है यहाँ पे सियान जतन क्लिनिक, ध्यान से देखिएगा, सियान जतन क्लिनिक, सियान जतन क्लिनिक के संबंध में दिए गए कथन पर विचार कर सही विकल्प का चयन करें। तो पता होना चाहिए सियान जतन क्लिनिक एक्चुअली है क्या, सियान जतन क्लिनिक शुरुआत कब हुई, ध्यान रखिएगा इसकी शुरुआत की गई थी 7 अप्रैल 2022 को। 7 अप्रैल 2022 को इस योजना की शुरुआत की गई। और सियान जतन क्लिनिक में राज्य के जितने भी सीनियर सिटीजन हैं, सीनियर सिटीजन का मतलब है 60 वर्ष से अधिक उम्र के जितने भी लोग हैं, 60 वर्ष से अधिक जितने भी लोग हैं, उनके स्वास्थ्य सहायता के लिए, स्वास्थ्य सहायता के लिए और स्वास्थ्य देखभाल हेतु सियान जतन क्लिनिक का शुभारंभ किया गया। और प्रत्येक महीने के, ध्यान रखेंगे, प्रत्येक महीने के पहले गुरुवार को, प्रत्येक महीने के पहले गुरुवार को, प्रत्येक महीने के पहले गुरुवार को क्लिनिक लगाई जाएगी। ध्यान रखिएगा, पहले गुरुवार को क्लिनिक लगाई जाएगी। और साथ ही साथ इसमें कौन-कौन से डिपार्टमेंट जुड़े हुए हैं, आयुर्वेद और आयुष। ध्यान रखेंगे, आयुर्वेद, आयुर्वेद अस्पताल और साथ ही साथ आयुष की डिस्पेंसरी, ठीक है, आयुष डिस्पेंसरी जितनी भी हैं सभी को इसमें शामिल करके इस योजना का शुभारंभ किया गया है, ठीक है। अब बात आती है कि हमारे राज्य में आयुष डिस्पेंसरी हैं कितने, तो ध्यान रखिएगा हमारे राज्य में कुल जो है, हमारे राज्य में कुल जो है ग्यारह सौ चौहत्तर, ध्यान रखेंगे आप, ग्यारह सौ चौहत्तर आयुष डिस्पेंसरी हैं। कितने हैं? ग्यारह सौ चौहत्तर आयुष डिस्पेंसरी हैं, जिसके तहत राज्य के सभी सीनियर सिटीजन को, सभी सीनियर सिटीजन को सियान जतन क्लिनिक के माध्यम से सेवा प्रदान किया जाएगा। क्लियर रहेगा। तो अब हम वापस आते हैं। बोला गया आपसे योजना की शुरुआत विश्व स्वास्थ्य दिवस को किया गया, यानी कि वर्ल्ड हेल्थ डे के दिन 7 अप्रैल 2022 को, करेक्ट है। दूसरी चीज, योजना के तहत राज्य के सभी 60 वर्ष से अधिक आयु के लोगों को बेहतर स्वास्थ्य सुविधा प्रदान की जाएगी, करेक्ट है। किसको शामिल किया गया है? आयुर्वेद अस्पताल, आयुष डिस्पेंसरी और इंस्टीट्यूट के माध्यम से योजना को क्रियान्वित किया जाएगा। ओके, तो यहां पर भी आपके तीनों के तीनों स्टेटमेंट करेक्ट है, that is option D is correct answer. ठीक है, आगे बढ़े, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, उत्कृष्ट खेल प्रोत्साहन योजना के तहत राष्ट्रीय स्तर पर उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ियों को कितने रुपए की प्रोत्साहन राशि राज्य सरकार द्वारा दी जाएगी? तो ध्यान रखिएगा, उत्कृष्ट खेल प्रोत्साहन योजना शुरुआत किसके द्वारा की गई है? शुरुआत किसके द्वारा की गई है? किस योजना के द्वारा की गई है? श्रम विभाग एवं कर्म का कल्याण मंडल। ध्यान रखिएगा, श्रम विभाग, श्रम विभाग ये किसके द्वारा स्टार्ट किया गया है? श्रम विभाग एवं कर्मकार, कर्मकार कल्याण मंडल। ध्यान रखिएगा, कर्मकार कल्याण मंडल के द्वारा इसकी शुभारंभ की गई है।
और साथ ही साथ इसमें पात्रता क्या है, तो ध्यान रखिएगा कि राज्य के जितने भी श्रमिक कर्मकार हैं इनके बच्चों को, श्रमिक कर्मकार के बच्चों को याद रखिएगा, श्रमिक कर्मकार के बच्चों को इसका लाभ दिया जाएगा। और इसमें चार स्टेजेस डिवाइडेड है, ठीक है, इसमें जो है चार स्टेजेस डिवाइडेड है। पहला स्टेज है आपका डिस्ट्रिक्ट लेवल का, दूसरा है आपका कमिश्नरी लेवल का यानी कि संभाग स्तर का, और तीसरा है आपका state and third is the national, राष्ट्रीय स्तर पर, ठीक है। डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट कमिश्नरी और state and national. National level पे पचास हजार रुपए, नेशनल लेवल पे पचास हजार। स्टेट लेवल की अगर हम आपसे बात करें तो स्टेट लेवल के लिए अगर हितग्राहिता में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे पांच हजार रुपए राज्य स्तर के लिए, पांच हजार रुपए राज्य स्तर के लिए। अगर कोई संभाग स्तर पे कर रहा है तो उसके लिए दो हजार रुपए और साथ ही साथ डिस्ट्रिक्ट लेवल के लिए एक हजार रुपए की राशि स्वीकृत की गई है। क्लियर रहेगा? तो इस चीज को आप याद रखेंगे। तो बोला जा रहा था यहाँ से राष्ट्रीय स्तर के बारे में, तो राष्ट्रीय स्तर के लिए पचास हजार रुपए, राष्ट्रीय स्तर के लिए पचास हजार रुपए, तो करेक्ट ऑप्शन is B. ठीक है, आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन पे, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले, चलिए क्वेश्चन है हमर पारा हमर क्लिनिक योजना का संबंध राज्य के किस जिले से है? हमर पारा हमर क्लिनिक, ध्यान रखिएगा, हमर पारा हमर क्लिनिक सबसे पहले कैसे चलाया जा रहा है तो कलेक्टर के, जिला कलेक्टर के मार्गदर्शन में, जिला कलेक्टर के मार्गदर्शन में, मार्गदर्शन में यह कार्यक्रम चलाया जा रहा है। कब चलाया जाएगा तो मतलब किस दिन चलाया जा रहा है, तो सप्ताह के हर एक दिन, सप्ताह में हर दिन अलग-अलग मोहल्ले में, हर दिन अलग-अलग मोहल्ले में, हर दिन अलग-अलग मोहल्लों में, अलग-अलग क्षेत्रों की अगर हम बात करें, आपके मोहल्ले में, आपके पारा में, आपके टोला में, ध्यान रखिएगा अलग-अलग दिन क्या करना है, क्लिनिक लगाई जानी है, स्वास्थ्य शिविर लगाई जानी है। ठीक है, स्वास्थ्य शिविर लगाई जानी है। और इसकी शुरुआत कहां हुई है, जशपुर में। ध्यान रखिएगा, जशपुर जिला कलेक्टर के मार्गदर्शन में हमर पारा हमर क्लिनिक योजना का शुभारंभ किया गया है, जिसका उद्देश्य है सप्ताह में हर दिन अलग-अलग टोला या मोहल्ले में क्लिनिक लगाई जाएगी और लोगों के फ्री में अगर हम बात करें तो मुफ्त में निःशुल्क स्वास्थ्य जांच किया जाएगा, साथ ही साथ उनको चिकित्सकीय सलाह भी दी जाएगी। क्लियर रहेगा? तो करेक्ट ऑप्शन बन जाएगा यहां पर आपका सी। ठीक है, आगे बढ़े। ओके, क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सी योजना राज्य सरकार द्वारा किसानों की आमदनी, आमदनी हेतु अवसर को बढ़ाना, बढ़ावा देने के लिए चलाई जा रही है? ध्यान से देखिएगा, कौन सी योजना राज्य सरकार द्वारा किसानों की आमदनी हेतु अवसर को बढ़ावा देने के लिए की जा रही है? तो किसानों के लिए अगर हम बात करें तो आपको पता होगा, ध्यान से देखिएगा, चिराग योजना, याद रखेंगे आप, चिराग योजना।
किसानों की आमदनी को बढ़ावा देने के लिए, किसानों की आमदनी को बढ़ावा देने के लिए चिराग योजना चलाया जा रहा है। और चिराग योजना से क्या होगा, किसानों की आमदनी के जितने भी अवसर हैं उसमें बढ़ावा मिलेंगे अलग अलग तरीके से। चाहे आप, चाहे आप यहाँ पर चिराग योजना की ले लें या फिर अगर आप सुराजी ग्राम योजना के बारे में बात करें तो सुराजी ग्राम योजना की जब बात आती है तो कब से स्टार्ट हुआ, 2019 से। और सुराजी ग्राम योजना का मुख्य मुख्य उद्देश्य क्या है, ग्रामीण अर्थव्यवस्था को मजबूत करना, ग्रामीण अर्थव्यवस्था को, अर्थव्यवस्था को मजबूत करना सुराजी ग्राम योजना का लक्ष्य है। नेक्स्ट है आपका सुपोषण योजना। तो ध्यान रखिएगा, राज्य को कुपोषण से मुक्त करने, कुपोषण से मुक्त करने और एनीमिया से मुक्त करने, ठीक है, कुपोषण से और एनीमिया से और एनीमिया से एनीमिया से मुक्त करने के लिए मुख्यमंत्री सुपोषण योजना चलाया जा रहा है। राजीव गांधी किसान न्याय योजना का क्या है, तो ध्यान रखिएगा, फसल उत्पादन बढ़ाने हेतु, फसल उत्पादन बढ़ाने हेतु राज्य के किसानों को, राज्य के किसानों को प्रोत्साहन राशि देने से संबंधित है राजीव गांधी किसान न्याय योजना। क्लियर रहेगा। तो यहाँ पे पूछा गया था कि राज्य सरकार द्वारा किसानों की आमदनी को अवसर बढ़ावा हेतु कौन सा योजना चलाया जा रहा है, that is चिराग योजना। चिराग योजना का पर्पस क्या है, किसानों की आमदनी में अवसर को बढ़ावा देना, ठीक है। तो करेक्ट ऑप्शन बन जाएगा आपका ए। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। फीना वर्ल्ड स्विमिंग चैंपियनशिप 2022, ध्यान से देखिएगा, फीना वर्ल्ड स्विमिंग चैंपियनशिप 2022 में किस भारतीय तैराक ने ब्रेस्ट स्ट्रोक रेस में राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया है? पहले आपको पता होना चाहिए कि फीना वर्ल्ड स्विमिंग चैंपियनशिप 2022 का आयोजन कहां हुआ? ऑस्ट्रेलिया में। ध्यान रखेंगे आप, ऑस्ट्रेलिया में, ऑस्ट्रेलिया में इसका आयोजन हुआ। और भारत की तरफ से कौन प्रतिनिधित्व किया? चाहत अरोड़ा ने। ध्यान रखिएगा, चाहत अरोड़ा ने, ठीक है। और बेस्ट ब्रेस्ट स्ट्रोक रेस की अगर हम बात करें तो ब्रेस्ट स्ट्रोक रेस में चाहत अरोड़ा ने एक मिनट एक मिनट तेरह दशमलव एक तीन सेकेंड में हंड्रेड मीटर का राष्ट्रीय स्तर पे यानी कि नेशनल लेवल पे नेशनल रिकॉर्ड बनाया। ध्यान रखिएगा, नेशनल रिकॉर्ड बनाया है, नेशनल रिकॉर्ड बनाया है। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन क्या बन जाएगा? चाहत अरोड़ा। पूछा गया था भारतीय तैराक के बारे में, तो स्विमिंग में ब्रेस्ट स्ट्रोक रेस होती है जिसमें से 100 मीटर के रेस में, 100 मीटर के breast race, breast stroke race में चाहत अरोड़ा ने एक मिनट तेरह दशमलव तेरह सेकेंड का टाइम लिया और राष्ट्रीय लेवल पे यानी भारत में नेशनल लेवल पे रिकॉर्ड बनाया है। तो करेक्ट ऑप्शन बन जाएगा यहाँ पर आपका बी। ओके, तो ये था आज का सेशन। अब बारी आपके स्टूडेंट धर्मा की, जहां पे क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना है। क्वेश्चन है, किस भारतीय राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने सभी परिवारों के लिए एक विशिष्ट अल्फा न्यूमेरिक पहचान संख्या शुरू करने का प्रस्ताव दिया है? ध्यान से देखिएगा, किस भारतीय राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने सभी परिवारों के लिए एक विशिष्ट अल्फा न्यूमेरिक पहचान संख्या शुरू करने का प्रस्ताव दिया है? इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना है। लास्ट लेक्चर में आपसे जो क्वेश्चन पूछा था ग्रीन स्टील ब्रांड के बारे में, उसका आंसर होगा कल्याणी फेरेस्टा। और कल्याणी फेरेस्टा जो है आपके महाराष्ट्र के पुणे में कल्याणी ग्रुप के द्वारा डेवलप किया गया है, जिसमें पूर्ण रूप से नवीकरणीय ऊर्जा को यूज किया गया है। ठीक है, नवीकरणीय यूज ऊर्जा को यूज किया गया है, प्रयोग में लाया गया है। और साथ ही साथ इस ब्रांड को लॉन्च किया है राष्ट्रीय इस्पात मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया जी ने। ठीक है, तो करेक्ट ऑप्शन जो वहां पर होगा कल्याणी फेरेस्टा होगा। क्लियर रहेगा। तो चलिए मिलते हैं बहुत ही जल्द हम लोग नेक्स्ट और नए सेशन में। बने रहिए चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। Thank you so much.